आज की वीडियो होने वाली है काफ़ी ज़्यादा एक्साइटिंग, अमेजिंग और इम्पॉर्टेंट भी, बिकॉज आज यहाँ पे एक ऐसे डीपिन या एआई नैरेटिव कॉइन के बारे में बात करने वाला हूँ जिसको मैं अपनी लिस्ट में डालूंगा और उसको मैं बोलूँगा गूगल किलर। अब गूगल किलर बोलना किसी कॉइन को एक बहुत बड़ी बड़ी बात हो जाती है, राइट? और गूगल किलर बोलने का मतलब ये भी नहीं होता कि लिटरली गूगल को किल कर देगा और रिप्लेस कर देगा, बट यहाँ पे गूगल का एक बिजनेस है जहाँ पे उसको थोड़ा बहुत भी अगर इसने कंपटीशन दिया, थोड़ा बहुत भी नहीं, अगर ऐसी बात भी छिड़ गई कि ये कंपटीशन देने वाला है तो ये काफ़ी ज़्यादा पंप हो जाएगा, क्योंकि एक लो कैप कॉइन है, ठीक है। तो मैं आपको पहले कुछ एग्जांपल दूंगा। कोई भी बात मैं आपसे बोलता हूँ तो हवा में नहीं बोलता हूँ, मैं कोई भी चीज़ आपको बताता हूँ तो अपने पास्ट एक्सपीरियंस से, अपने कुछ सालों की जर्नी से आपको यहाँ पे बताता हूँ। तो इस वीडियो में सिर्फ आपको एक कॉइन की कॉल, एक कॉइन का एनालिसिस नहीं, आपको पता लगेगा कि मार्केट में चीज़ें कैसे काम करती हैं। तो वीडियो को एंड तक देखिएगा, ठीक है। पहले मैं आपको एग्जांपल दूंगा कैसे ओपन एआई ने एक कॉइन को पंप कर दिया था पास्ट में, ठीक है। उसके बारे में भी ऐसी न्यूज़ हुई थी कि ये है अगला ओपन एआई। वो अगला ओपन एआई नहीं है, बट उस न्यूज़ ने ही काफ़ी ब्लास्ट उस कॉइन को कर दिया। और यहाँ पे भी ऐसे होते हुए चांसेस हमें दिख रहे हैं, टेक्निकली भी, फंडामेंटली भी। सारी बात करेंगे रिस्क रिवॉर्ड की, ठीक है। आज के कॉइन के बारे में बताऊंगा, उसके स्टार्ट्स बताऊंगा आपको, ठीक है। और मैं पहला बंदा नहीं हूँ कवर करने वाला, बट मैं कवर इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि कम्युनिटी का काफ़ी बंदों ने पूछा और मुझे इंटरेस्टिंग भी लग रहा था और चार्ट मेरे रडार पे भी था, और ये एक काफ़ी अच्छे डिस्काउंटेड प्राइस पे अभी हमें मिल रहा है। We are not buying high, we are buying low, which can make us a lot and a lot of money, ठीक है। सो यहाँ पे कैसे गूगल इसको पंप करेगा, कैसे ये गूगल किलर होगा, ये मैं आपको चीज़ समझाऊंगा। पहले मैं आपको समझाऊंगा ओपन एआई ने ऐसा कैसे किया था एक पास्ट में कॉइन के साथ, राइट। और फिर यहाँ पे बताऊंगा आपको स्ट्रैटेजी, चार्ट पे कैसे आप देख सकते हो कौन से लेवल्स है, कैसे आप इन्वेस्ट कर सकते हो, what is the realistic target, और कैसे आपको स्ट्रैटेजी रख के यहाँ पे एक सेफ इन्वेस्टमेंट स्ट्रैटेजी बनानी है, ठीक है। सो प्रॉफिट बनाने की हर कोई सोचता है, हम थोड़ा सोचते हैं लॉस बचाने की भी, जो कि आपकी cryptocurrency जर्नी में काफ़ी इंपॉर्टेंट पार्ट रहने वाला है। अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। वीडियो अगर अच्छी लगती है, आपको लगता है कि इस रिसर्च से आपको कुछ हेल्प मिली है, तो वीडियो को लाइक जरूर करना। आज की वीडियो का लाइक टारगेट है सिर्फ और सिर्फ वन थाउजेंड लाइक्स का। आपके लिए बहुत ईजी है, बट अगर आप एक लाइक बटन दबा देते हो तो हमें बहुत खुशी मिलती है। और आप ये पूरी वीडियो विदाउट ऐड देखोगे, कोई ऐड नहीं चलती है इस पर, किसी भी तरीके का पेड प्रमोशन मैंने कभी नहीं किया अपनी वीडियोस में, तो आपको मज़ा बहुत आने वाला है। तो वीडियो एंड तक देखिएगा ना। अभी तक अगर दोस्त आप TWITTER पे नहीं जुड़े हो तो TWITTER पे ज़रूर जुड़ना, बिकॉज TWITTER पे काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ मैंने करनी चालू कर दी है काफ़ी दिनों से। जो लोग जुड़े उनको पता है कि यहाँ पे मैं ना bitcoin का लेवल लेता हूँ सुबह सुबह। आज सुबह सुबह कितने बजे की बात है? आज सुबह साढ़े छः बजे की बात है। सुबह साढ़े पाँच बजे उठ जाता हूँ मैं। मैंने यहाँ पे बोला था कि bitcoin pump and liquidate shorts for today पूछा, फिर सत्तर चार सौ मैंने बोला कि एक अच्छा नंबर लगता है, लेट्स सी। एंड उसके बाद हुआ क्या, मैं आपको चार्ट पे दिखाता हूँ। देखो यहाँ पे मैंने कुछ लेवल्स बताए थे, पहले मैं आपको यहाँ दिखाता हूँ bitcoin कहाँ पे था तब 67,890 पे। अब ये जो चीज़ मैं आपको बताता हूँ ये सिर्फ लिक्विडेशन लेवल से नहीं होती, ये बहुत सारी चीज़ों से कंबाइंड होती है। तो ये डेटा मैं आपको देता रहूँगा। ऑब्वियसली इस डेटा से आप लॉन्ग शॉर्ट करके पैसा नहीं बना पाओगे, बट आपको पता होगा कि कहाँ पे ज़्यादा डोमिनेंस है और bitcoin क्या कर सकता है। मतलब if I give you ten analysis, दो बार मैं भी गलत हो सकता हूँ, पर आठ बार आपको मार्केट के एनालिसिस में सही देने वाला हूँ और वो मैं आपको दूंगा TWITTER पर, तो TWITTER पर फॉलो जरूर करना। तो यहाँ पे 67,890 पे था, ठीक है, bitcoin, और मैंने यहाँ पे लेवल बताए थे 68,563, 69,360 एंड ऊपर का जो मेजर लेवल था जहाँ पे सारी शॉर्ट्स ही लिक्विडेट हो जाएंगी, मेजर जहाँ पे न्यूज़ आने लग जाएगी कि इतने बिलियन डॉलर्स की शॉर्ट लिक्विडेट हो गई, वो होगा सत्तर चार सौ पे। तो अब आप ये चार्ट देखोगे तो पहला लेवल गया, दूसरा लेवल जा सकता है, हम जब बात कर रहे हैं शाम को आप वीडियो देख रहे हो, हो सकता है चले भी जाए। एंड सत्तर चार सौ पे मेजर मेजर यहाँ पे शॉर्ट्स लेवल है, ठीक है। तो मैं रोज ये अपडेट देता हूँ और रोज आप अगर अपडेट चेक करोगे, उसके बाद bitcoin का प्राइस एक्शन चेक करोगे तो काफ़ी हद तक उसी डायरेक्शन में मूव होता है और आपको काफ़ी हेल्प कर सकता है अगर आप trading करते हो या इन्वेस्टिंग भी करते हो। एक सही डिसीजन लेने में आपको ये भी पता लग सकता है कि जो आप trading कर रहे हो या फिर दोस्त जो आप, मैं बोलूँगा ट्रेडर अपना ओपन कर रहे हो, लॉन्ग कर रहे हो, शॉर्ट कर रहे हो, वो आप सही जगह पे कर रहे हो कि नहीं कर रहे हो। तो ये चीज़ें मैं आपको बताता रहूँगा। पहला लेवल हमारा चला गया, पिछले चार दिन के लेवल्स आप देख सकते हो, TWITTER का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में। एंड TWITTER पे आज मैंने नॉट कॉइन का अपना एक वीडियो भी डाला है। नॉट कॉइन बहुत ज़्यादा हाइप में है। नॉट कॉइन का मैंने एक ट्रेड भी लिया था, एक्सप्लेन किया कैसे लिया, क्यों लिया, क्या साइकोलॉजी थी उसकी, रिस्क क्या है, रिवॉर्ड क्या है। तो अगर आप नॉट कॉइन में इंटरेस्टेड हो तो जाके वीडियो ऑब्वियसली आप TWITTER के ऊपर देख सकते हो। एंड TWITTER पे फॉलो करोगे तो मैं आपको अमेजिंग कंटेंट देता ही रहूँगा दोस्त, ठीक है। अब बहुत सारे लोग बोलते हैं यार हमारा छोटा पोर्टफोलियो है, हमारी हेल्प करो, हमें trading सिखाओ, हमें कॉल दो, सब चीज़ों की तैयारी चल रही है। बट पता है क्या चक्कर है, TELEGRAM पे स्कैम बहुत है। सबसे पहले तो जो भी TELEGRAM चैनल ज्वाइन करना चाहता है उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है। आपको अगर दूसरे लिंक पे आप कहीं भी चैनल में जा रहे हो, आपको बोल रहा है आईडी हम चला रहे हैं, आपको रातों रात अमीर बनाएंगे, दिस इज ऑल स्कैम। और ये स्कैम मैंने ठान लिया है कि मैं दो हफ्ते के अंदर अंदर ख़त्म कर दूंगा। सिर्फ दो हफ्ते मुझे लगेंगे, ये स्कैम ही खत्म हो जाएगा, फिर कोई बंदा स्कैम नहीं हो पाएगा, मेरे चैनल के फेक नाम से कोई स्कैम नहीं कर पाएगा आपको। और इस पर मेरा पूरा पूरा फोकस है, जल्दी मैं कुछ करूंगा और कम्युनिटी के लिए भी बहुत कुछ हम नया ला रहे हैं। मुझे पता है आप लोगों को स्नाइपर चाहिए, आप लोगों को trading टेक्निक्स चाहिए, सब कुछ चाहिए, वो सब कुछ मिलेगा ऑन टाइम। थोड़ा सा पेशेंस रखिए, नीचे जाके TELEGRAM को ज्वाइन कर लीजिएगा। अब बात करेंगे सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक की कि चैट जीपीटी या फिर ओपन एआई ने कैसे एक कॉइन को अननोइंगली पंप कर दिया। तो थोड़े टाइम पहले अगर आपको याद होगा, देखो 2022 में चालू हुआ ओपन एआई, है ना। उससे पहले एआई हमने सिर्फ मूवीज में सुना था या फिर मतलब नॉर्मल ह्यूमन के थॉट प्रोसेस में एआई था नहीं। कंपनीज वगैरह में तो ऑलरेडी बहुत एआई हमारी लाइफ में वैसे भी चल रहा था, सीरी वगैरह हम यूज़ कर रहे थे, बट इतना इंपॉर्टेंस हम नहीं देते थे, ठीक है, एआई को। बट अब अगर आप यहाँ पे देखोगे ठीक है? तो हुआ क्या 2022 में लॉन्च हुआ, फुल हाइप बनी, ai coins पंप हुए। फिर एक कॉइन आया जो कि था डिसेंट्रलाइज्ड एआई कॉइन, ठीक है, जो बोल रहा था कि हम चैट जीपीटी जैसी टेक्नोलॉजी उससे बेटर है क्योंकि हम डिसेंट्रलाइज है। पूरी बात सुनना, मजा आ जाएगा आपको ये बात समझ के। फिर क्या हुआ कि सैम ऑल्टमैन को यहाँ पे ओपन एआई ने फायर कर दिया। तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा क्रिटिसिज्म मिला ओपन एआई को, चैट जीपीटी को, ऐसा सेंट्रलाइज्ड बिहेवियर करने के लिए। और उसके बाद हुआ क्या, उसके बाद हुआ टाओ पंप। जब ये न्यूज़ आई, टाओ तो आज की डेट में सबको ही पता है, राइट। यहाँ पे मैंने भी इग्नोर किया था टाओ को, टू बी वेरी ऑनेस्ट। मेरे पास था एक बैग 67, 66 डॉलर पे, जो कि मेरे एक प्रिय सब्सक्राइबर ने मुझे बोल बोल के दिलवा दिया था कि थोड़ा ले लो, थोड़ा ले लो, मुझे फ़ायदा हुआ उससे, ठीक है। उसके बाद मैंने यहाँ पे ब्रेकआउट पकड़ा, वीडियो भी बनाई थी, आप लोगों ने भी पकड़ा था। अब हम दोबारा यहाँ पे इंटरेस्टेड है, बट मैं आपको एक चीज़ बता रहा हूँ, ये वीडियो टाओ के ऊपर नहीं है, पर मैं एक चीज़ समझा रहा हूँ आपको कि जब आप यहाँ पे देखोगे, ये रेड लाइन जो आपको दिख रही है, जो कि 17 नवंबर 2023 की बात है, तो यहाँ तक टाओ काफ़ी ज़्यादा पंप हो चुका था ऑलरेडी, है ना, 257% पंप था और कोई भी एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था कि और ज़्यादा पंप होगा। बट हुआ क्या, ओपन एआई ने जब सैम ऑल्टमैन को निकाला अपनी कंपनी से, तो वहां पे लोगों को डिमांड समझ आ गई, बात समझ आ गई कि हमें, मतलब एक, एक नैरेटिव बन गया मार्केट में, एक बात होनी चालू हो गई कि हमें ये ओपन एआई को किल नहीं कर देगा। बट यहाँ पे एक बात होनी चालू हो गई कि हमें डिसेंट्रलाइज एआई की जरूरत क्यों है, कैसे सेंट्रलाइजेशन जो है चीज़ों की बहुत ज़्यादा वो हानिकारक है हमारे लिए। और उसके बाद आप देख सकते हो 275% बाद भी एक 156% का पंप आ गया। और आज के कॉइन में भी कुछ ऐसी न्यूज़ बन के आ रही है, चार्ट भी बुलिश लग रहा है, तो मैं आपको बता रहा हूँ ट्रेडिंग के लिए बहुत अच्छा है। किसी को लगता है भाई twenty x, thirty x, forty x, it's your choice, but मैं आपको बताऊंगा कि करंट सिनेरियो में क्या लगता है, ठीक है, and how this can kill Google. Like बोल रहे हैं ना कि भाई टाओ है ओपन एआई किलर, तो ये कॉइन भी गूगल क्लाउड किलर हो सकता है। तो हम बात कर रहे हैं फ्लुएंस की, एफएलटी की। बहुत सारे बंदों की डिमांड आ रही थी, बहुत सारे यूट्यूबर्स ने पहले कवर भी कर रहे हो। This is my first video on this. So मैं आपको बताता हूँ मुझे इसमें क्या अच्छा लगा, क्यों लगा, ठीक है, क्या मेरा थॉट प्रोसेस है। काफी सारे लोग पीछे मेरे को बोल रहे थे this is the next Render, this is not the next Render because both things are different, ठीक है, दोनों चीजें अलग है। रेंडर एक अलग चीज़ है, फ्लुएंस एक अलग चीज़ है। मैंने वहाँ पे ट्वीट किया था, लोगों को समझ नहीं आया तो थोड़ा हेट मिला, बट कोई बात नहीं, जो हेट दे रहे थे वो आज प्यार भी देंगे जब उनको ये वीडियो में समझाऊंगा कि मेरा क्या प्रोसेस है, इसके बारे में थॉट प्रोसेस है। सो बेसिकली करता क्या है, पहले स्टार्ट्स देख लेते हैं। 33 मिलियन डॉलर मार्केट कैप है, बहुत छोटी होती है, कुछ नहीं होता, है ना। एंड यहाँ पे अगर आप फंड्स एंड बैकर्स में देखोगे तो दो नाम, नाम जो है मुझे काफ़ी स्ट्रॉन्ग लगते हैं। अ, ये जितने भी वीसीज हैं इनको इतना मैं वो नहीं दूंगा, वैल्यू नहीं दूंगा, स्ट्रॉन्ग नहीं बोलूंगा, बट फाइल कॉइन को और एआर को मैं स्ट्रॉन्ग बोलूंगा, क्योंकि जो डिसेंट्रलाइज कंप्यूटिंग है और जो डीपिन का नैरेटिव है, ये दोनों पुराने प्लेयर्स हैं इसमें, ठीक है। और अच्छा खासा, अ, इनके पास बिजनेस भी है crypto स्पेस के अंदर। फाइल कॉइन का अभी प्राइस, अ, मैं बोलूँगा बड़ा नहीं है, बट फाइल कॉइन में है, बिजनेस है उनके पास अच्छा खासा, ठीक है। तो फ्लुएंस क्या कह रहा है, फ्लुएंस है क्लाउडलेस कंप्यूटिंग। क्लाउड कंप्यूटिंग तो सबने सुना है, ये कह रहे हैं क्लाउडलेस कंप्यूटिंग है, यानी कि ये डिसेंट्रलाइज वे है ऑफ यूजिंग द क्लाउड, ठीक है। अगर यहाँ पे आप देखोगे तो इनके वाइट पेपर को आप जाके पढ़ सकते हो, इनके डॉक्यूमेंट्स में आपको मिल जाएगा। तो यहाँ पे इन्होंने बता रखा है कि यूज़ केस तो काफ़ी सारे बता ही रखे हैं अपनी वेबसाइट पे, ठीक है, कि आप यहाँ पे इसको कहाँ का यूज़ कर सकते हो, ठीक है। तो यही चीज़ें आप गूगल क्लाउड से या ए डब्ल्यू एस से भी कर सकते हो। A I, robotics, web three, biotech and science, यहाँ पे आप अपने आ, मैं बोलूँगा अपने ऐप्स निकाल सकते हो और बहुत सारे यूज़ केसेस हैं। यहाँ पे आप create and deploy applications, earn by providing computing resources, आप अपनी कंप्यूटिंग रिसोर्स दे सकते हो जो आगे ये दे देंगे आपको, उसमें बेनिफिट मिलेगा। आप अर्ली कंट्रीब्यूटर भी बन सकते हो, ठीक है, पार्टिसिपेट कर सकते हो उसमें। एंड यहाँ पे इनका टोकन अभी अभी लॉन्च हुआ है। मेजर एक्सचेंजेस पे बाइनेंस पे तो नहीं आया, कुकॉइन पे शायद आपको मिल जाएगा, नीचे दिया गया लिंक, ऑफिशियल लिंक आपको चाहिए कुकॉइन का तो बाइबिट पे आपको मिल जाएगा, या फिर आप डिसेंट्रलाइज एक्सचेंज से लेना चाहते हो यूनिस्वैप के थ्रू तो वहाँ से भी ले सकते हो, ठीक है। तो अब एक चीज़ आप देखोगे तो हमने बात करी कि ठीक है, मैंने बात करी थी पहले, अब मैं अपने आप को करेक्ट करता हूँ। मैंने बोला था कि कौन यूज़ करेगा इसको, ए डब्ल्यू एस को स्किप करके, गूगल क्लाउड को स्किप करके इसको कौन यूज़ करेगा। कोई यूज़ करे ना करे, पर ये अगर नैरेटिव मार्केट में चल गया कि ये गूगल क्लाउड से बेटर है तो भाई बहुत ज़बरदस्त होने वाला है। अब यहाँ पे देखोगे ना अगर आप, तो इन्होंने कंपैरिजन दिखाया हुआ ऑब्वियसली ब्लॉकचेन से, रोलअप से, अदर डी कंप्यूटर से, डिसेंट्रलाइज कंप्यूट से, मतलब और जो प्रोजेक्ट्स हैं मार्केट में ऐसे, और क्लाउड कंप्यूटिंग से दिखा रखा है। तो यहाँ पे फ्लुएंस बता रहा है हर चीज़ में परफेक्ट है वो, वो सब तो चीज़ें ठीक है। अब एक क्वेश्चन आता है कि यहाँ पे भाई गूगल क्लाउड क्यों और फ्लुएंस क्यों यूज़ करें, गूगल क्लाउड क्यों नहीं करें? क्योंकि यहाँ पे गूगल क्लाउड ने दिखा दिया, गूगल क्लाउड ने भी दिखा दिया कि डिसेंट्रलाइजेशन की ज़रूरत है। गूगल क्लाउड की एक रिसेंट न्यूज़ आती है जो कि आई थी कल, आज मैं वीडियो बना रहा हूँ, ठीक है। तो न्यूज़ क्या आती है कि Google Cloud, Google accidentally deleted 1.25 billion pension funds online accounts as per cyber security news. गलती से कर दिया डिलीट डेटा इन्होंने। अब ये सेंट्रलाइज है तो रिकवर तो हो नहीं सकता, बट डिसेंट्रलाइजेशन में ऐसा नहीं होता कि एक जगह से डिलीट हुआ और डिलीट हो गया, क्योंकि डेटा जो है वो स्प्रेडेड होता है अलग अलग जगह। और यहाँ पे आता है फ्लुएंस का गेम। जैसे हमें टाओ में एक हाइप बनती दिखी थी, वैसे ही यहाँ फ्लुएंस में भी हाइप बनती दिख सकती है। अब ये तो सारी बात हो गई स्पेकुलेशंस की, राइट। अब स्पेकुलेशन क्या होती है, फंडामेंटल पे चलती है कि ये चीज़ ऐसी है, ऐसा कर सकती है, ऐसा हो जाएगा, देख लेना, कर लेंगे, हो जाएगा। ये टोटली स्पेकुलेशन है, राइट। ऐसा मैं सोच रहा हूँ कि हो सकता है, जैसा हमने टाओ में देखा, अपने एक्सपीरियंस से मैं आपको ये चीज़ बता रहा हूँ। अब यहाँ पे स्पेकुलेशन के अलावा प्रोबेबिलिटीज भी हम चेक करते हैं, जो कि हम चेक करते हैं टेक्निकल एनालिसिस के थ्रू। तो यहाँ पे टेक्निकल एनालिसिस पे बहुत ज़बरदस्त चीज़ मुझे दिखती है, दो चार मैं आपको बताऊंगा। पहली बात तो ये ब्रेकआउट हो गया दोनों लेवल से, ठीक है। मैंने इसका ब्रेकआउट जो कैच किया था वो पॉइंट फाइव फाइव पे किया था, एंड पॉइंट सिक्स वाला, सिक्स फोर वाला जो लेवल है, ये भी एक काफ़ी अमेजिंग लेवल है जो ब्रेकआउट हो गया है, ठीक है। तो अब यहाँ पे देखोगे, पहली बात तो रिस्क और रिवॉर्ड की बात समझते हैं।
रिवॉर्ड कितना हो सकता है we can't calculate, I even don't know कि ये क्या कर सकता है। अगर इसकी हाइप बनी, पार्टनरशिप्स आई एंड यहाँ पे वीसीज ने बेचना नहीं चालू किया धड़ाधड़ धड़ाधड़, तो तो कोई दिक्कत आएगी नहीं। 71% डाउन था एंड अभी भी आप जब खरीद रहे हो इसे, अगर आप प्लान कर रहे हो इसे खरीदने का, पहली बात तो ये है कन्विक्शन बनाना बहुत ज़रूरी है किसी भी चीज़ में, प्लान बनाना बहुत ज़रूरी है। आप एक ट्रेडर हो, आप एक इन्वेस्टर हो, समझो कि अगर आप सोच रहे हो कि ये तो बहुत बढ़िया चीज़ है, इसको तो मैं 25 में ही बेचूंगा या 24 एंड में ही बेचूंगा, तो फिर भाई प्राइस एक्शन देख के पीछे मत हट जाना, बाद में ये मत बोलना कि हो ये क्या हो गया। और अगर एक ट्रेडर हो, शॉर्ट टर्म में पैसा चाहते हो, तो फिर प्राइस एक्शन को देख के काम करो, ठीक है। तो अभी भी आप खरीद रहे हो तो 56% डिप पे आपको मिल रहा है। ट्रेंड शिफ्ट की बात करेंगे सबसे पहले, पहले बात करते हैं चलो स्नाइपर की। स्नाइपर क्या कह रहा है, थ्री डे टाइम फ्रेम में गन पाउडर ने साथ तो नहीं दिया बट ऑसिलेटर ने दिया है sniper bullish. Daily time frame पे sniper bullish full gun powder के साथ। This is a big deal, क्योंकि देखो मैं आपको दिखाता हूं, ठीक है, मार्क करके दिखाता हूं। यहां पे बेरिश हुआ था स्नाइपर विद गन पाउडर, तो जब बेरिश हुआ था तो गिरा कितना उसके बाद, अच्छा खासा गिरा। तो जब अच्छा खासा गिर सकती है चीज़ तो अच्छी खासी उठ भी सकती है, ठीक है ना। स्नाइपर की बहुत लोग डिमांड करते हैं, कमेंट आता है कि सर कब दोगे, अगले बुल रन में दोगे क्या? भाई दूंगा, सिखाऊंगा भी, पढ़ाऊंगा भी। और ये एक ऐसी चीज़ है जो सिर्फ इस बुल रन में नहीं है, आपके लाइफ लॉन्ग काम आएगी। तो जल्दबाजी मत करो। यहाँ पे बहुत महीनों की हमने टेस्टिंग करी है, हमने खुद ट्रेड्स करे हैं, अपना रिजल्ट देखा है, क्या हमें गलती आ रही है क्या नहीं आ रही, वो सब चीज़ें भी तो पता करनी ज़रूरी है। सिर्फ बेचना थोड़ी है आपको, आपको बताना भी है, सिखाना भी है और आपको फ़ायदा भी होना चाहिए। इसलिए हम अभी लॉन्च नहीं कर रहे थे, बट जल्दी इसको करने वाले हैं। तो स्टे ट्यून्ड, आप टेलीग्राम में रहेंगे तो आपको काफ़ी सारी अपडेट मिलेंगी। सो यहाँ पे आप देख सकते हो नेक्स्ट लेवल ऑफ रेजिस्टेंस क्या है, 75 सेंट्स है। 75 सेंट्स को हम करेंगे मार्क यहाँ पे, ठीक है। ये डाउन ट्रेंड तोड़ चुका है। ये एक, एक काफ़ी अच्छी चीज़ मुझे ये लग रही है इसके बारे में, इसने ये फॉलिंग वेज तोड़ा, ठीक है, पूरा टेक्निकल इसका अमेजिंग चल रहा है। फॉलिंग वेज तोड़ा, रीटेस्ट लिया, now it is pumping, so now it is looking good. 75 cents के बाद यहाँ पे रेजिस्टेंस आपको मिलेगी, like you can say on this area, जो कि है 1.15। अब मैं इसका 20, 30, 40 टारगेट क्यों नहीं दे रहा हूँ, क्योंकि देखो भाई म-, मैं ऑलरेडी अपने बैग्स में कुछ चीज़ें रखता हूँ जिन पर मैं काफ़ी बुलिश हूँ लॉन्ग टर्म के लिए, और हर चीज़ मैं लॉन्ग टर्म के लिए ले नहीं सकता। तो my strategy on this is कि जब मुझे एक डिसेंट प्रॉफिट मिलेगा मैं प्रॉफिट बैग को होल्ड कर लूँगा, ठीक है ना, फॉर अ गुड चांस कि ये हो सकता है टेन ट्वेंटी एक्स हो जाए। हंड्रेड एक्स वाली बात नहीं करूँगा मैं यहाँ, टेन ट्वेंटी एक्स हो जाएगा मेरे प्रॉफिट का भी तो भी बहुत बढ़िया है मेरे लिए, मैं उसको हैप्पीली इंजॉय करूँगा, बुक करूँगा, और हो सकता है जहाँ मैं बेचूँ उससे बहुत ऊपर चला जाए, ठीक है। आगे जाके मैं इसके बारे में और स्टडी करूँगा और ज़्यादा इसकी पार्टनरशिप्स देखूंगा, अगर मुझे दिखता है कि इसका बहुत ज़्यादा अच्छा यूज़ केस हो रहा है तो कन्विक्शन मेरी ऑल बिल्ट हो जाएगी, मैं अपने टारगेट्स को और ऊपर कर दूंगा। तो इस तरीके से होता है काम। मैंने आपको बता दिया चार्ट बुलिश लग रहा है, राइट। और आप पहली बात तो एंट्री ले रहे हो तो पूरी एंट्री कभी भी मत लेना किसी भी चीज़ में, राइट। कितनी भी बुलिश चीज़ दिख रही हो, ये चार्ट है, ये एनालिसिस है, ये सेंटिमेंट्स है, चेंज हो जाते हैं सेकंड्स में और फिर हो जाता है आपका नुकसान। तो अगर आप इस पॉइंट पे एंट्री लेने की प्लान कर रहे हो after doing your research, after your conviction, आपको लगता है कि आपको अच्छा फायदा देगा, या आपको इसको अपने पोर्टफोलियो में ऐड करना है तो आप यहाँ पे ये कर सकते हो कि पार्शल एंट्री आप बिल्ड कर सकते हो। पार्शल एंट्री क्या होती है? If you have thousand bucks thousand dollars thousand rupees hundred rupees तो उसका आप पूरा एंट्री नहीं लोगे, आप थ्री एंट्रीज प्लान करोगे। यहाँ से अगर आप बॉटम एरिया देखते हो, जहाँ पे इसने अभी बॉटम बनाया है, ठीक है, जहाँ करंट प्राइस है जब मैं वीडियो बना रहा हूँ तो कितना नीचे? थर्टी फोर परसेंट डाउन तो पहली एंट्री अगर यहाँ ले रहे हो तो थर्टी फोर परसेंट डाउन पर दूसरी एंट्री लेना keep the third entry for the worst case scenario for the worst case scenario right worst case scenario दस बीस परसेंट नीचे नहीं होता। कभी भी किसी भी चीज़ को ऐसे एवरेज मत करना कि आप दस दस परसेंट पे एवरेज करते चले गए, वो चीज़ सत्तर सत्तर, अस्सी अस्सी परसेंट गिर जाती है crypto में और पैसा हाथ में रहता ही नहीं है। तो इस तरीके से काम करोगे। मैंने अपना फंडामेंटल व्यू अपना टेक्निकल व्यू और क्यों मैंने बोला कि Google killer Google killer literally नहीं है, पर ऐसी हाइप भी बन गई ना अगर कि गूगल क्लाउड को बीट कर देगा गूगल क्लाउड से बढ़िया है तो काफ़ी ज़बरदस्त पंप होगा। थर्टी थ्री मिलियन डॉलर की मार्केट कैप है। कम्युनिटी में बहुत ज़्यादा बंदे इसके बारे में बुलिश थे, इसलिए मैं इसको कवर कर रहा हूँ, ठीक है। और मैं यहाँ पे ट्रेडिंग पर्पसेस के लिए मैंने एंट्री ली है, मेरी एंट्री नीचे की है, मैं इसमें प्रॉफिट बुक करके निकल जाऊँगा, fifty to hundred percent profit book करके होल्ड कर दूंगा। फिर अगर ये बहुत अच्छा परफॉर्म करता है, I will be in a good place जहाँ पे मैं अपने प्रॉफिट्स को एंजॉय करूँगा। नहीं करता अगर तो मेरी कैपिटल को हैम्पर नहीं कर पाएगा। So this was a short video about Fluence and how this can be a Google killer. So video अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर करना, ऐसी वीडियोस मैं आपके लिए लाता रहूँगा दोस्त। और टेलीग्राम और ट्विटर पे ज्वाइन कर लेना, ट्विटर और टेलीग्राम का ऑफिशियल लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, और किसी भी फेक Telegram चैनल पे ज्वाइन मत करना दोस्त।